Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज के दिन की बात करेंगे तो वैसे तो पूरा दिन मार्केट रेंज में थी, बहुत Nifty bank Nifty में लेवल्स पे काम भी किया मार्केट ने, लेकिन ट्रेड्स बनाने तभी पॉसिबल होते हैं जब मार्केट में कोई बड़ी मूवमेंट हो। आज काइंड ऑफ मार्केट रेंज में ही वर्क कर रही थी। एंड सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ हुई आज मार्केट में, विक्स, इंडिया विक्स 20% से ज़्यादा डाउन था। यानी मार्केट में पहले ही इंडिकेशन था कि मार्केट यहाँ से वॉलेटाइल नहीं होने वाली है, लेकिन ये एक वार्निंग साइन भी है क्योंकि हमने पहले भी देखा है जब विक्स किसी भी साइड एक्सट्रीम चले जाता है ना तो सडनली एक मूव आता है। अगर विक्स बहुत ही ज़्यादा लो है, यानी विक्स को ऊपर लाने के लिए मार्केट को एक बार वॉलेटाइल होना पड़ेगा तो बड़ा मूव आता है। और अगर विक्स बहुत ज़्यादा हाई होता है, जैसे कोविड के टाइम हुआ था, तो उस टाइम भी आपने देखा विक्स कूल डाउन हुआ था तो भी मार्केट में कैसे मूव्स थे। तो ये चीज़ अब देखने वाली होगी आगे। अब इस वीडियो में आज की इंट्राडे मार्केट देख लेंगे एक बार क्या हुआ, वैसे ज़्यादा मूव्स नहीं थे। एंड मेन फोकस रहेगा कि कल क्या एक्सपेक्टेड है, क्या लेवल्स है और कैसे आपको ट्रेड्स बनाने हैं। Nifty bank Nifty दोनों की ही बात करेंगे। Bank Nifty की एक्सपायरी है उस पर ज़्यादा फोकस रखेंगे, तो ध्यान से पूरी वीडियो ज़रूर देखें। एंड सबसे पहले चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, क्योंकि कैसी भी मार्केट हो यहाँ आपको मिलता है best possible analysis daily basis पे। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं, पहले Nifty की बात करते हैं। अब ये देखिए Nifty का चार्ट, भाई क्या हुआ, गैप अप ओपनिंग हुई, मॉर्निंग में डिप आ रहा है, डिप में हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, एंट्री लेवल था 22,350, इसी के आसपास आपको कॉल्स में एंट्री करनी है, सिंपली डिस्कस किया था। उसी के आसपास से पहली बार भी बाउंस आया, सेकंड टाइम भी उसी लेवल के आसपास से बाउंस आया और डे एंड में यही लेवल लो लगता है। ठीक है, बाउंसेज में कोई बहुत बड़ी रैली नहीं थी, 22,430 हमारा लेवल था और बार बार मार्केट ऑलमोस्ट 22,420, 425 के आसपास आके रिजेक्शन फेस करती थी और रिवर्स हो रही थी। तो ये रेंज थी आज की मार्केट की, ज़्यादा मूव्स नहीं आए। हाँ, दो मूव्स हमारे दो लेवल्स के बीच में ही थे, लेकिन ज़्यादा बड़े मूव्स नहीं थे, तो ज़्यादा ट्रेड बनाने का मौका आपको नहीं मिला होगा। Nifty में भी ऐसा ही था, bank Nifty में भी सिमिलर था। Bank Nifty तो और भी छोटी रेंज में वर्क कर रहा था। गैप अप ओपनिंग यहाँ भी हुई, लेकिन मॉर्निंग में शार्प फॉल, फॉल में मार्केट ने कहाँ सपोर्ट लिया ये आपको ऑलरेडी पता था। यहाँ पे हमारा लेवल है, इनफैक्ट जोन है, बार बार मैं समझाता हूँ, यहाँ पे मैं आपको एक लेवल क्यों नहीं बता रहा हूँ, यहाँ पे हमारा एक जोन है क्योंकि दो नियर बाय में इंपॉर्टेंट लेवल्स है, 47,940 भी एंड 48,000। तो ये हमारा कंप्लीट जोन है। बार बार मार्केट ने कहाँ सपोर्ट लिया, 47,940 पे, फिर बाउंस आया, लेकिन बाउंस हमेशा छोटे थे, फिर इसी लेवल पे सपोर्ट, फिर बाउंस आया, थर्ड टाइम भी इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया, कंफर्मेशन के साथ कभी भी लेवल को ब्रेक नहीं किया है, तो वहीं पे मार्केट लेवल को होल्ड करती है, फिर बाउंस और डे एंड में भी लेवल पे ही जाके मार्केट क्लोज हुई है। तो पूरा दिन bank Nifty एक बहुत ही नैरो रेंज में था, बिल्कुल मूव्स देखने को नहीं मिले। आज का दिन ऑप्शन बायर्स के लिए नहीं था, स्पेशली bank nifty में ऑप्शन सेलर्स को आराम से अच्छा प्रॉफिट मिला होगा। एंड कैसे आपको आइडेंटिफाई करना होता है मार्केट रेंज बाउंड रही है ट्रेंडिंग, ये भी मैंने आपको सिखाया हुआ है, तो होप आप उन टूल्स को भी यूज़ कर रहे हैं। लेकिन आज की मार्केट हो चुकी है जैसी भी थी, रेंज बाउंड थी, तो अब कल क्या करना है, कल कैसी मार्केट एक्सपेक्टेड है और क्या ट्रेड्स आपको बनाने हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। चलिए पहले लेवल्स की बात कर ले। लेवल्स क्या है, bank nifty की एक्सपायरी है तो उसी की बात करते हैं पहले। देखो इमीडिएट ये जोन लेवल है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं, फोर्टी सेवन नाइन फोर्टी से फोर्टी एट थाउजेंड, उसके बाद यहाँ पे forty eight one sixty five and forty eight thousand four hundred level. Lower side most important support और लेवल है फोर्टी सेवन सिक्स एट्टी और इसके बाद फोर्टी सेवन फोर थर्टी level. अब ये सारे लेवल्स हो गए, ट्रेड कैसे बनेगा? बिल्कुल सिंपल लॉजिक है, आपको समझ आ जाएगा। मार्केट ने बार बार किस लेवल पे सपोर्ट लिया है, फोर्टी सेवन नाइन फोर्टी पे। अगर सपोर्ट मार्केट ब्रेक कर देगी तो मार्केट में फॉल आएगा, सिंपल है ना। आज ब्रेक नहीं किया, सपोर्ट बार बार टेस्ट हुआ तो सपोर्ट से मार्केट में बाउंसेज आए, छोटे बाउंसेज आए लेकिन बाउंसेज थे। अब कल अगर ये सपोर्ट ब्रेक हो जाएगा तो मार्केट में फॉल आएगा, फॉल में टारगेट फोर्टी सेवन सिक्स एट्टी है। अगर यहाँ पे मार्केट कोई भी सपोर्ट का साइन दे तो यहाँ पे आपकी पुट वाली ट्रेड से आपको एग्जिट हो जाना। यहाँ मेजर सपोर्ट है, पोजिशनल लेवल भी हमारा। तो पहले ट्रेड तो ये है कि फोर्टी सेवन नाइन फोर्टी आज पूरा दिन सपोर्ट का काम किया इस लेवल ने, अगर सपोर्ट ब्रेक होगा तो मार्केट में फॉल आएगा। अपसाइड लेवल है हमारा फोर्टी एट थाउजेंड। अगर हम फोर्टी एट थाउजेंड के अबव हैं यानी हम मार्केट में बुलिश हैं और हमें मार्केट में रैली एक्सपेक्टेड है। रैली में टारगेट पहला फोर्टी एट वन सिक्सटी फाइव और उसके बाद forty eight thousand four hundred level, ये दो टारगेट्स यानी कल ट्रेड्स कौन डिसाइड कर रहा है, हमारा ये जोन सिक्सटी पॉइंट्स का जोन है फोर्टी सेवन नाइन फोर्टी से फोर्टी एट थाउजेंड। इस जोन को आपको देखना है, क्या मार्केट जोन के अपर लेवल के अबव है तो मार्केट बुलिश है, या फिर जोन के लोअर लेवल के बिलो है तो मार्केट बेरिश है और मार्केट नेगेटिव है। सिंपल क्लियर सेटअप है, ठीक है, इसमें कहीं कोई कंफ्यूजन होनी नहीं चाहिए, इतना ही सिंपल है, यही फॉलो करना है। चलिए Nifty की बात कर लेते हैं अब। देखो सिंपल है, हम हवा हवाई या रैंडम बातें नहीं करते, हम प्योरली आपको एनालिसिस देते हैं, समझाते हैं और वो आपको यूज़ करना है, हवा हवाई बातें नहीं मिलती हैं आपको। देखो Nifty की बात करें, सिंपल है, आज भी ट्वेंटी टू थ्री फिफ्टी सपोर्ट था हमारा, यहीं से हमें बाउंसेज एक्सपेक्टेड थे, बाउंस आए भी, यहाँ भी यहाँ भी, तो यही कल के लिए भी लेवल है भाई। ये सपोर्ट है, अगर इसे होल्ड करेंगे तो हम बुलिश हैं और मार्केट में हमें रैली दिखती है, रैली में टारगेट ट्वेंटी टू फोर थर्टी पहला और उसके बाद twenty two five twenty directly next target होगा। सिंपल क्लियर, ठीक है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं।
और अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है, आज तो ब्रेक नहीं हुआ है पूरा दिन, पूरे दिन का डे लो यही था, लेकिन अगर कल ये लेवल ब्रेक हो गया तो फॉल कहाँ तक आ सकता है? फॉल में टारगेट क्या होगा? फॉल में टारगेट होगा 22,260 लेवल, यहाँ तक मार्केट फॉल कर सकती है। यानी Nifty में एक लेवल देखना है आपको सिंपली 22,350, इस पे मार्केट कैसे रिएक्ट कर रही है इसी के अकॉर्डिंग कल आपके Nifty के ट्रेड्स बनेंगे। Simple clear setup, hope clear है Nifty का सेटअप। चार्ट्स पे बात कर ली, एक बार ऑप्शन चेन भी देख लें Nifty की कि भाई वहाँ क्या दिख रहा है। चलिए Nifty के ऑप्शन चेन पे आ जाते हैं एक बार। ये देखो Nifty की ऑप्शन चेन, कल मैंने आपको रेजिस्टेंस कहाँ बताई थी 22,400 पे, आज भी वही है। वन लाख एट्टी नाइन थाउजेंड हो गई है कॉल साइड, पुट साइड 1,06,000, तो गैप मोर देन 80,000 हो चुका है। कल ये गैप अराउंड 50,000 था, लेकिन अब मोर देन 80,000 है, इसीलिए ये मेजर रेजिस्टेंस है कल के लिए 22,400 एज पर ऑप्शन चेन। अगर मार्केट में कोई बड़ी रैली आनी है ना तो ये लेवल ब्रेक करना पड़ेगा मार्केट को, एज पर ऑप्शन चेन ये पता लग रहा है। और सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट 22,300 पे अब थोड़ा बहुत बनने लगा है, पर अभी भी वीक है क्योंकि गैप सिर्फ 38,000 का है, वो ज़्यादा गैप नहीं है। अभी भी मेजर सपोर्ट 22,200 पे ही है। वन लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड हुई है put side, call side 65,000, तो ऑलमोस्ट यहाँ भी 80,000 हुई का गैप मिल जाता है। तो कल के लिए भी मार्केट की रेंज है 22,200 से 22,400। अगर मार्केट में कोई बड़ा मूव आना है ना तो ये रेंज मार्केट को ब्रेक करनी पड़ेगी, तब मार्केट में कोई बड़ा ट्रेंडिंग मूव Nifty में एक्सपेक्टेड है। होप सेटअप क्लियर है। वीडियो को जाते जाते लाइक ज़रूर कर देना एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो वो भी, ताकि डेली आपको ऐसे मैजिकल लेवल्स मिलते रहे और ऐसा सेटअप मिलता रहे, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले।